नमस्कार, घड़ी में 11 बजने को है और वक्त न्यूज़ 11 का हो चला है। शुरुआत करते हैं रायपुर से बड़ी खबर के साथ। bhupesh cabinet की आज अहम बैठक है। बैठक में आरक्षण के मुद्दे को लेकर चर्चा होगी, विधानसभा सत्र को लेकर रणनीति बनेगी, नियमितीकरण को लेकर भी चर्चा हो सकती है। वो मुद्दा जो बीते दिनों हमने देखा कि जिसे लेकर लगातार 40,000 से ज्यादा कर्मचारी सड़कों पर नजर आए, सरकार के खिलाफ हल्ला बोलते हुए नजर आए, उसे लेकर अब जो आज bhupesh cabinet की बैठक होने जा रही है उसमें चर्चा हो सकती है। बैठक में धान खरीदी के मुद्दे पर भी चर्चा हो सकती है। तो bhupesh cabinet की आज अहम बैठक है, विधानसभा सत्र को लेकर भी इसमें चर्चा हो सकती है। तमाम वो मुद्दे, फिर चाहे बात आरक्षण की बात हो या फिर बात नियमितीकरण की हो, धान खरीदी की हो, क्योंकि धान खरीदी इस बार 1 नवंबर से शुरू की गई और जिसे लेकर अच्छा रिस्पांस भी मिलता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि कुछ जगहों से ऐसी तस्वीरें जरूर देखने को मिली जहां पर अनियमितताएं पाई गई, लेकिन उस पर भी प्रशासन सख्त नजर आया। तो आज bhupesh cabinet की अहम बैठक होने जा रही है, इसमें आरक्षण को लेकर भी चर्चा होगी, साथ ही तमाम वो मुद्दे जिसे लेकर सरकार रणनीति बनाती हुई भी नजर आएगी। इस बड़ी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता रायपुर से अंकुश फोनलाइन पर हैं। अंकुश, bhupesh cabinet की आज अहम बैठक होने जा रही है, कौन से अहम मुद्दे हैं जिस पर सबकी नजर है?
देखिए आदर्श, 1 और 2 दिसंबर को छत्तीसगढ़ का विशेष विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया है और स्वाभाविक है जिस तरीके से छत्तीसगढ़ में आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट का जो फैसला आया था उसके बाद से स्थिति जो है थोड़ी सी छत्तीसगढ़ में राजनीतिक भी हो गई है और आदिवासी वर्ग का जो विरोध है वो भी देखने को मिल रहा है। ऐसे में सरकार की पूरी कोशिश है कि जो नाराज आदिवासी वर्ग है उसको संतुष्ट करना है और उसको संतुष्ट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही उपाय है जिसमें 32% जो उनका आरक्षण है उसकी बहाली, और उसकी बहाली के बगैर आदिवासी समुदाय जो है वो मानने वाला नहीं है। यही कारण है कि विशेष सत्र बुलाया गया है। विशेष सत्र में सरकार संशोधन लाने की तैयारी में है और संशोधन के माध्यम से आरक्षण भी बहाल कराने की कोशिश है।
जी
इसके अलावा छत्तीसगढ़ में धान खरीदी 1 नवंबर से शुरू हुई थी और धान खरीदी को लेकर अभी वर्तमान में क्या स्थिति है, सरकार की जो तैयारियां थी उन तमाम तैयारियों को लेकर धान खरीदी वैसे ही चल रही है या फिर किसी प्रकार की कोई परेशानी आ रही है, उन तमाम विषयों के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अलग और दूसरे विषय जिसमें छत्तीसगढ़ के विकास को लेकर तमाम बातें की जा रही हैं उसको लेकर, और माना यह जा रहा है कि कई विभागों में वित्त की कमी है और वित्त की कमी को देखते हुए विधानसभा से मंजूरी के लिए भी तैयारियां की जा रही हैं।
जी
तो कई ऐसे विषय हैं जो छत्तीसगढ़ के विकास के लिए इस विधानसभा सत्र में लाए जाएंगे और वही सब चर्चाएं आज कैबिनेट में कई प्रस्ताव जो है वो रखे जाएंगे।
ठीक है अंकुश, आप बने रहिए हमारे साथ, वापस आपके पास आएंगे। तो आज bhupesh cabinet की अहम बैठक है जिसमें तमाम मुद्दे जो अंकुश ने बताए उन पर चर्चा।